हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं Ahoi Ashtami पर हमें चौकी कैसे लगानी चाहिए विधिवत, कलश हमें कितने लेने हैं, कलश की स्थापना हमें कैसे करनी है, कलश हमें कैसे भरना चाहिए और कलश में हमें कौन-कौन सी सामग्री डालनी चाहिए, कलश हमें कब तक रखना चाहिए और कौन से कलश से हमें अर्घ देना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को चालू करते हैं और देखते हैं विधिवत हमें चौकी कैसे लगानी है। सबसे पहले तो देखिए, जहाँ पे भी अगर आप चौकी लगा रहे हैं ना, ज़मीन पे हल्का सा आप गेरू से लीप लें या हल्दी से लीप लें, ज़्यादा नहीं, हल्का सा, ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर चौकी रख लें, जगह को शुद्ध कर लें। उसके बाद चौकी रखने के बाद आपको लाल कपड़ा बिछाना है। लाल पीला जो भी कपड़ा हो आप बिछा सकते हैं पूजा का। जो पूजा में आप इस्तेमाल करते हैं, हमेशा चौकी लगाते हैं, वही आप कपड़ा इस्तेमाल कर लें। ज़रूरी नहीं है कि आपको नया कपड़ा लाना हो। उसके बाद हमें थोड़े से अक्षत लेने के बाद दो जगह पे अक्षत रख रहे हैं। एक तो हम जहाँ Ahoi Ashtami, होई माता की स्थापना करेंगे वहाँ पे, और थोड़े से गणेश जी के लिए, क्योंकि हम इस पूजा में गणेश जी की पूजा भी जरूर करते हैं। देखिए वैसे तो कैलेंडर में भी इसमें गणेश जी हैं, अगर आपके कैलेंडर में भी गणेश जी मिल जाए फोटो या तस्वीर में होई माता की, तो आप कैलेंडर में ही तस्वीर में ही पूजा कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे अलग से रख के पूजा करती हूँ, तो मैं आपको अलग से ही दिखा रही हूँ, ठीक है। तो आप चाहें तो कैलेंडर में भी पूजा कर सकते हैं, बात एक ही है, अलग से रखने की आपको ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ तो देखिए हमने Ahoi Ashtami, होई माता को और जो है ना गणेश जी की स्थापना तो कर दी है। अब हम करेंगे कलश की स्थापना। इस पूजा का ना ये जो मिट्टी का कलश हम लेते हैं, इस पूजा का सबसे मेन हिस्सा होता है, तो हमें मिट्टी का ही कलश लेना चाहिए। जहाँ तक हो सके मिट्टी का ले, नहीं तो आप कांसे का पीतल का ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कांसा पीतल शुद्ध होता है मिट्टी के बाद, लेकिन मिट्टी सबसे शुद्ध होती है, इसीलिए मिट्टी का लिया जाता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले थोड़ा सा गंगा जल डाल लेंगे हम। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी आप इसको भरें ना, आप इसको रात भर भिगो के रखें या सुबह सुबह इसको भिगोने रख दें और कम से कम पाँच छः घंटे इसको भीगे रहने दें, क्योंकि ये घड़ा जो है ना एक हफ्ते तक रखा जाता है और मतलब Ahoi Ashtami से और दिवाली तक ये घड़ा रखा जाता है। इस घड़े के जल से ना हम अपने बच्चों को स्नान कराते हैं, ठीक है। तो इस जल को ना आपको, इस घड़े को पहले ही आपको जो है ना पानी में भिगो के रखना है, ताकि ये पानी कम से कम सोखे। अगर आप भिगोगे नहीं इसको तो ये सारा पानी सोख लेगा और आपका पानी बिल्कुल नहीं बचेगा। अगर आपको भिगो के रखोगे ना तो कम से कम आधा घड़ा पानी बच जाएगा आपका। आपको इसमें सबसे पहले थोड़ा सा गंगा जल डालना है, फिर जल डालना है, फिर थोड़े से अक्षत डालने हैं, फिर रोली डालनी है, फिर थोड़ा सा चंदन डालना है। इसके अलावा आप एक सिक्का चाहें तो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं सिक्का नहीं डालती हूँ, मैं ये सारी सामग्री डाल देती हूँ, ठीक है। इसमें हल्दी की गांठ वगैरह आपको नहीं डालनी है, ठीक। इसके बाद हम ना कलश के कंठ पे बांधेंगे मोली। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, कलश के कंठ पे जब भी आप मोली बांधे ना, कभी भी गांठ ना लगाएं। कलश के दोनों छोरों को ना आपको एक दूसरे से नीचे धागे के नीचे से, मतलब मोली के नीचे दबा देना है, ताकि वो निकले ना, बस नीचे से दबाना है, आपको गांठ नहीं लगानी इसमें, इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब हमारे कलश जो है ना भर चुका है, तैयार है स्थापना के लिए। अब हम ऊपर से ढक देंगे। तो ये कलश ना पूरे एक हफ्ते के लिए रखा जाता है, मतलब Ahoi Ashtami के दिन से लेके और दिवाली तक ये कलश रखा जाता है। इस कलश से हम जो है ना अर्घ नहीं देते, हमें एक और कलश तैयार करना होता है। अगर आप दोबारा से मतलब एक और कलश चाहते हो मिट्टी का लेना तो दो ले सकते हो आप कलश, उससे अलग दें। हम तो क्या करते हैं, घर में जो यूज करते हैं ना, हम घर में जो पूजा में जैसे कांसे के पीतल के लोटे यूज करते हैं, हम वो वाला दूसरा कलश ले लेते हैं। ये वाला कलश हम भर के रख देते हैं। आ, अब इसको ना हम उसके ऊपर, आप चाहें तो घड़े के ऊपर देखिए, चाहें तो आप इसके ऊपर दो पूड़ी और पांच पुए रख लें मीठे, या फिर आप इस पर पांच सिंगाड़े रख सकते हैं पूजा के समय पे। आपको ये खाली ऊपर से नहीं रखना है, ठीक है। इस पे या तो दो पूड़ी या पांच मीठे पुए रखने हैं या फिर पांच सिंगाड़े रखने हैं। इसके बाद आपको नीचे स्वास्तिक बनाना है। अगर आपका जो कलश है ना सजा हुआ है, गोटा वगैरह लगा हुआ है, तो आपको स्वास्तिक बनाने की ज़रूरत नहीं है, खाली टीका कर दें। और यहाँ पे हमारा घड़ा सिंपल था तो हमने इस पर स्वास्तिक बना दिया है। अब हमारा घड़ा तैयार है स्थापना के लिए। तो यहाँ पे देखिए थोड़े से हमें अक्षत रखने हैं। अक्षत रखने के बाद हमें ये घड़ा वहाँ पे स्थापित कर देना है। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी ये चौकी लगाएं आप इसको उत्तर या पूरब दिशा की तरफ ही करके लगाएं, क्योंकि आपका मुख जो है ना उत्तर या पूरब दिशा की तरफ है। और ये चौकी हमें उसी जगह लगानी है जहां हमें दिवाली की पूजा करनी है, क्योंकि ये घड़ा दिवाली तक वहीं उसी जगह पे रखा रहता है। तो दिवाली वाले दिन इस घड़े को उठाना होता है। और दूसरा घड़ा भी हम सेम तरीके से तैयार करेंगे। आप जैसे कि मैंने अब यहाँ पे पीतल का घड़ा ले लिया है अर्घ के लिए, तो पूजन तो हम इसका सेम तरीके से ही करेंगे जैसे मिट्टी वाले का करते हैं ना, ऐसे इसका भी करते हैं। इसमें भी हमें थोड़े से अक्षर डालने हैं, थोड़ा सा गंगा जल डाल के जल डालना है, जल से इसको भर देना है। उसके बाद थोड़े से अक्षर डालने हैं, थोड़ी सी रोली, थोड़ा सा चंदन। उसके बाद इसके कंठ पे मैंने मोली बांध रखी है पहले ही, तो इसको भी हम ऐसे ही स्थापित कर देंगे। इसको ढकने के बाद इसके ऊपर दो पूड़ी और पांच पुए रख देंगे और या फिर पांच सिंगाड़े रख देंगे। इसको सेम तरीके से ही हमें ऐसे स्थापित करना है जैसे हमने वो वाला घड़ा किया है मिट्टी वाला, ठीक है। आप चाहें तो कहीं भी कर सकते हैं, चाहे तो दूसरे उस वाले घड़े के ऊपर कर सकते हैं, इसको स्थापित रख सकते हैं, या फिर आप माता की दूसरी साइड रख सकते हैं, या उस घड़े के बगल में ही रख सकते हैं दूसरे वाले घड़े को भी। देखिए आप बहुत सारे लोग ना दो मिट्टी के घड़े ले लेते हैं, तो आप दो भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको पीतल का लेना हो एक, अगर आपकी मर्जी है आपके अकॉर्डिंग आप चाहे तो दूसरा घड़ा भी मिट्टी का ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नहीं लेती दूसरा घड़ा मिट्टी का, मैं घर में यूज करने वाले जो है ना पीतल कांसे के लोटे ले लेती हूँ, क्योंकि वो भी शुद्ध होते हैं, पीतल और कांसा और मिट्टी का। मतलब सबसे पहले तो मिट्टी का ही सबसे ज़्यादा शुद्ध होता है, उसके बाद पीतल और कांसा। तो आपकी मर्जी है जैसे आप घड़ा लेना चाहें वैसे ले। तो चौकी हमारी विधिवत लग चुकी है, इसी तरीके से लगाई जाती है Ahoi Ashtami की चौकी। और इसके बाद मैं तुरंत ही एक दो घंटे बाद पूजा विधि की वीडियो भी डाल दूंगी, आप पूजा विधि की वीडियो भी देख सकते हैं। अगर मैं दोनों वीडियो इसी में ऐड करती तो वीडियो कम से कम पंद्रह सोलह मिनट का हो जाता और इतना वीडियो लंबा कोई नहीं देखता, तो इसीलिए मैंने इसी वीडियो में ऐड नहीं की पूजा विधि की भी। तो फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी ही अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।